Hi guys, welcome to technical study zone. जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, आज एक नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जो कि है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से, जो है aircraft division Nashik Ozhar township, जो कि है आपका नासिक यानी कि महाराष्ट्र में, ठीक है। <clears throat> तो ये जो नोटिफिकेशन है ये है जो फ्रेशर आईटीआई कैंडिडेट है जिन्होंने अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किया है तो उनके लिए बहुत अच्छा न्यूज़ है, क्योंकि बहुत सारा वैकेंसी है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में और यहाँ से अप्रेंटिस करने में आपको बहुत सारा एक्सपीरियंस मिल सकता है। तो ये जो देखिए <clears throat> अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग करा रहा है 1961 एक्ट जो है उसके अंडर में। और देखिए ये जो अप्रेंटिसशिप है 2021-22 सेशन में करा रहा है। और यहाँ पे अगर बात की जाए आपका वैकेंसी के बारे में तो fitter, turner, machinist, carpenter, machinist, grinder, electrician, draftsman mechanical, electronics mechanic, painter general, उसके बाद sheet metal worker, mechanic motor vehicle, computer operator and programming assistant, welder and stenographer. Total चौदह ट्रेड में आपका अप्रेंटिस करा रहा है, जिसमें आपका टोटल वैकेंसी है फोर सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा वैकेंसी है जिसमें आपका नंबर ऑफ सीट यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे फिटर के दो सौ दस सीट है, बहुत ही अच्छा सीट है। टर्नर के अट्ठाईस सीट है, मशीनिस्ट के छब्बीस सीट है, कारपेंटर के तीन है, ग्राइंडर के छः है, इलेक्ट्रीशियन के सेवेंटी एट है, ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल के आठ है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल के आठ है, पेंटर का पाँच सीट है, शीट मेटल वर्कर का चार सीट है, उसके बाद मैकेनिक मोटर व्हीकल का चार सीट है, कंप्यूटर ऑपरेटर का सेवेंटी सेवन सीट है, वेल्डर का दस और स्टेनोग्राफर का दस। तो इसके लिए आपको क्या होना चाहिए, आपको आईटीआई पास होना चाहिए। जो ट्रेड में आप अप्लाई करना चाहते हैं उस ट्रेड में आपको आईटीआई पास होना चाहिए। तो एलिजिबिलिटी में देखिए यहाँ पे लिखा है ex ITI trade apprentice, यानी कि आपको आईटीआई एनसीवीटी सर्टिफिकेट होना चाहिए। स्टाइपेंड जो है as per government rule nineteen sixty act sixty one के एक्ट के अनुसार दिया जाएगा। रिजर्वेशन जो है, रिजर्वेशन जो है 1961 के हिसाब से रिजर्वेशन देखिए यहाँ पे देख सकते हैं रिजर्वेशन का लिस्ट दिया गया है। एससी के लिए टेन परसेंट, एस टी के लिए नाइन परसेंट, ओबीसी के लिए twenty seven percent, P W D के लिए फोर परसेंट, एक्स सर्विसमैन के लिए फोर पॉइंट फाइव परसेंट और ई डब्ल्यू एस के लिए टेन परसेंट। <clears throat> उसके बाद देखिए आपको ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए आपको जो है फॉर्मेट में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या फिर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से सर्टिफिकेट लेना होगा। तो how to apply, how to apply में देखते हैं आपको कैसे अप्लाई करना है। तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स आपको पहले फर्स्ट रजिस्ट्रेशन करना है। स्टेप वन जो है फर्स्ट आपको apprentice India dot O R G में रजिस्ट्रेशन करना है। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। वहाँ पे आपको प्रोफाइल क्रिएट करना होगा, फिर आपको पासवर्ड, ईमेल आईडी सब कुछ दे के वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट आपको प्रोफाइल बनाना है। जो जो डॉक्यूमेंट्स मांगेगा उसको अपलोड करके हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल बनाना है। उसके बाद सर्च ऑप्शन में वहाँ पे आपको मिल जाएगा। लॉगिन करने के बाद सर्च ऑप्शन में अप्लाई करना होगा HAL NASHIK, जो कि आपको apprentice India dot O R G portal में मिल जाएगा। और डिटेल्स जो है आपको एनेक्सर वन में मिल जाएगा। तो एनेक्सर वन में डिटेल्स क्या दिया गया है उसको बाद में हम लोग देखते हैं। और स्टेप थ्री जो है एप्लीकेशन सबमिट करना है, ठीक है। पहले आपको apprentice India dot O R G में अप्लाई करना है, उसके बाद आपको फिर से अलग से सबमिट करना है। तो अलग से कहाँ सबमिट करना है, देखिए ये जो लिंक दिया गया है, ये लिंक आपको सिंपली क्या करना है, <clears throat> सिंपली आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे लिंक जो है आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये लिंक आपको कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद आपको ब्राउज़र में जाके उसको पेस्ट। तो देखिए यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे ब्राउज़र में आपको पेस्ट करना है, ठीक है। ब्राउज़र में पेस्ट करने के बाद फिर आपको गो करना है। यहाँ पे देख सकते हैं ब्राउज़र में पेस्ट कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे पेस्ट करने के बाद ब्राउज़र में उसके बाद आपको गो करना है। तो जब आप गो कीजिएगा तो आपको ऐसे एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे HAL I T I apprenticeship application form. तो यहाँ पे जे जो है आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट भरना होगा, जैसे आपका ईमेल एड्रेस हो गया, उसके बाद अप्रेंटिसशिप पोर्टल रजिस्ट्रेशन नंबर, ये आपको मस्ट चाहिए अप्रेंटिसशिप पोर्टल रजिस्ट्रेशन नंबर। तो इसके लिए पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद ट्रेड आपको चूज़ करना है, कौन सा ट्रेड में करना चाहते हैं, नेम आपको देना है, gender, father's name, mother's name, address, date of birth, Aadhaar number, mobile number, आपको status married unmarried, category S C S T O B C, ex serviceman का, एनी डिसेबिलिटीज़ और टेंथ का नंबर, टेंथ का <clears throat> पासिंग ईयर, आईटीआई का नंबर, आईटीआई का पासिंग ईयर, सब कुछ दे के आपको सबमिट करना है, ठीक है। तो जब आप सबमिट कर दीजिएगा तो आपको एक सक्सेसफुली मैसेज आ जाएगा और आपको ऑटो जनरेटेड मेल भी आ जाएगा, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है टोटल टोटल। तो उसके बाद हम लोग देखते हैं कि एनेक्सर वन में क्या दिया गया है। देखिए ये एनेक्सर वन एनेक्सर वन में दिया गया है कि रजिस्ट्रेशन आपको क्या कैसे करना है, ठीक है। यहाँ से आप लोग डिटेल्स देख लीजिएगा जो स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है। तो फर्स्ट स्टेप क्या करना है, आपको apprenticeship India dot O R G ये पोर्टल में जाना है, जाके आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के टाइम आपको name, father's name, date of birth, mobile number सब कुछ देना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाने के बाद एक एक्टिवेशन लिंक जो है आपको मेल आईडी में भेजा जाएगा। उस एक्टिवेशन लिंक को आपको एक्टिव करना है। वो उसका वैलिडिटी रहता है सात दिन तक। सात दिन के अंदर आपको मेल आ जाएगा। सात दिन के अंदर आपको एक्टिवेशन करना है। एक्टिवेट करने के बाद एक ए सीरीज़ का नंबर मिल जाएगा, ए जीरो जीरो ऐसे करके एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो उस नंबर जो है आपका वो लगेगा जब आप अप्रेंटिसशिप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद देखिए सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है प्रोफाइल, यूज़र नेम, पासवर्ड सब कुछ मिल जाएगा। वहाँ पे जाके आपको कंप्लीट प्रोफाइल करना है। आपको जितना भी रिलेवेंट डाटा चाहिए स्कैन करके अपलोड करना है, चाहे तो आपका बैंक बुक हो, बैंक पासबुक हो, आईटीआई मार्कशीट्स हो, कुछ भी। तो देखिए यहाँ डिटेल्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में दिया गया है। आपको जो डाटा प्रोफाइल है हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होना चाहिए। अप्रेंटिसशिप ओ आर जी का जो वेबसाइट है उसमें जो आप प्रोफाइल अपना क्रिएट कीजिएगा उसमें हंड्रेड परसेंट आपको कंप्लीट होना चाहिए, कोई भी चीज़ आपको छूटा नहीं होना चाहिए। उसके बाद आधार नंबर मस्ट होना चाहिए, सेविंग्स अकाउंट नंबर आपको करेक्टली देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बोला जा रहा है कि जन जन धन अकाउंट और जॉइंट अकाउंट जो है ये सब एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग क्या है जन धन अकाउंट और जॉइंट अकाउंट नहीं दीजिएगा। उसके बाद आपका आईटीआई मार्कशीट्स और टेंथ सर्टिफिकेट सब कुछ अपलोड करना है उसी प्रोफाइल में। उसके बाद सेकेंड स्टेप क्या है, सेकेंड स्टेप है आपको क्या करना है, आप वहाँ से आपको फिर apprentice India O R G portal में जाना है। वहाँ पे आपको अपना मेल आईडी में पासवर्ड से आपको वहाँ पे रजिस्टर हुआ जो आपका मिल जाएगा यूज़र आईडी पासवर्ड, वहाँ से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, क्लिक ऑन अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ में क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिलेक्ट कोर्स टाइप में आपको लिखना है आपको देना है डेजिग्नेटेड। उसके बाद सर्च कोर्स में आपको देना है आपका जो रिलेवेंट जो ट्रेड है, फिटर टर्नर मशीनिस्ट देना है। उसके बाद जो है सर्च लोकेशन में आपको नासिक देना है। उसके बाद सर्च एस्टेब्लिशमेंट में आपको हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड लिखना है। तो ये सब आपको पोर्टल में मिल जाएगा। उसके बाद you will find opportunities against your trade, यहाँ पे जाके आपको क्लिक ऑन अप्लाई में आपको जाके क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद वो आपका एप्लीकेशन अप्लाई हो जाएगा वहाँ पे। तो वहाँ पे दिखाएगा कि अप्लाइड सक्सेसफुली। तो अप्लाइड सक्सेसफुली जब हो जाएगा तब क्या करना है आपको, स्टेप थ्री जो दिखाया है कुछ देर पहले, आपको ये लिंक जो है आपको टोटल लिंक कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको ब्राउज़र में पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपको फिल करना है सब कुछ। फिल करने के बाद आपको सबमिट करना है। तो सबमिट करने के बाद एक सक्सेसफुली मैसेज आपको आ जाएगा आपका मेल आईडी पे। तो ऐसे करके जो है आपको अप्लाई करना है, ठीक है। <clears throat> तो ये जो आपका पब्लिश्ड हुआ है एडवर्टाइजमेंट सत्रह फरवरी 2021 तक। तो यहाँ पे देखिए अभी तक जो है यहाँ पे लास्ट डेट के बारे में कुछ नहीं दिया गया है। तो लास्ट डेट जब लास्ट डेट का बारे में कुछ मिल जाएगा पता तो मैं आप लोगों को बता दूंगा कि लास्ट डेट का कितना तारीख है। हो सकता है हम कहीं मिस्टेक कर रहा है, तो आप लोग देख लीजिएगा लास्ट डेट के बारे में क्या दिया है, क्योंकि लास्ट डेट यहाँ पे कुछ नहीं देखे हम, तो आप लोग देख लीजिएगा। अगर लास्ट डेट मिलता है तो कमेंट्स में मैं बता दूंगा। अगर आप लोगों को लास्ट डेट के बारे में कुछ पता चल गया तो आप लोग भी कमेंट्स में बता दीजिएगा। तो इसका एडवर्टाइजमेंट लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और जल्द से जल्द जो है अप्लाई कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा वैकेंसी है। टोटल 475 पोस्ट के लिए है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए।